हेलो दोस्तों, आज का लेटेस्ट न्यूज़ जिसमें हम लोग देखेंगे CTET का जो पेपर होने वाला है दोस्तों, उसका लेटेस्ट न्यूज़ है। यहाँ पे देखेंगे, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा CTET के सत्रहवें संस्करण के पंजीकृत आवेदकों को सूचित किया जाता है कि अब परीक्षा ऑफलाइन मोड यानी पे, पेन पेपर OMR आधारित होगी। अब परीक्षा 20 अगस्त 2023 को रविवार को पूरे भारत में पेपर वन और पेपर टू के लिए आयोजित की जाएगी, जिसमें उम्मीदवारों के लिए निर्दिष्ट शहरों में आयोजित की जाएगी। यानी जो उम्मीदवार पहले से जो सिटी को सिलेक्ट किए हुए हैं उसी सिटी में उन लोग का एग्ज़ाम पड़ेगा। लेकिन अब पूरे भारत में सभी का जो एग्ज़ाम सेंटर होगा, जहाँ जो डाले हुए हैं वहीं पड़ेगा, लेकिन सभी का एग्ज़ाम एक ही दिन कंडक्ट कराया जाएगा। यानी 20 अगस्त को पूरे भारत में CTET का पेपर कराया जाएगा और वो भी ओ एम आर सीट पे। दोस्तों, एक तरह से देखें तो यह बहुत ही अच्छा पहल है, क्योंकि इसके थ्रू अगर आप एग्ज़ाम देते हैं तो इसमें पेपर लीक होने का या पेपर हैक होने का या सेंटर पे बहुत सारे इशू हो रहे थे, जो विद्यार्थियों को बहुत सारे प्रॉब्लम्स इसमें आ रहे थे, इस सबसे इसमें छुटकारा मिलेगा दोस्तों। तो कहीं ना कहीं CTET का यह जो पहल है बहुत ही बेहतरीन पहल है। दोस्तों, आज का यही लेटेस्ट न्यूज़ है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट में वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहे। दोस्तों, अगर इसके अलावा अधिक जानकारी चाहिए, इसके पाठ्यक्रम, भाषा, मात्र पात्रता मापदंड, अन्य प्रासंगिक जानकारी का विवरण सी CTET के आधिकारिक website C TET dot N I C dot in पर पहले से ही उपलब्ध है। यानी केवल जो एग्ज़ाम सेंटर है दोस्तों, जहां आपने भरा है उसी शहर में दिया जाएगा और 20 अगस्त 2023 को पूरे भारत में सभी का पेपर एक ही साथ कराया जाएगा, जिसमें आप पेपर वन या पेपर टू के लिए अगर अप्लाई किए हैं तो एक ही दिन पेपर वन और टू दोनों का रहेगा, जैसे पहले होता था। अगर कोई विद्यार्थी अगर पेपर वन के लिए अप्लाई किए हुए हैं तो उनको भी केवल 20 अगस्त को ही पेपर देना होगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद दोस्तों।